Good morning my dear student, I welcome you on behalf of Scholars Public School. सबसे पहले तो क्लास टेंथ की जो फर्स्ट फ्लाइट बुक है उसके जिस चैप्टर को हम कर रहे हैं उसका नाम है Nelson Mandela Long Walk to Freedom. ये चैप्टर जो है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग चैप्टर है और ये नेल्सन मंडेला की पूरी जीवन गाथा के ऊपर है। तो इसमें कुछ आपको जो डाउट्स थे उन डाउट्स को मैं हाईलाइट कर देता हूँ और उनको सॉल्व कर देता हूँ। आपने कुछ ने लिखा है कमेंट बॉक्स में कि we who were outlaws not so ago. इस लाइन का मतलब मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। वी मतलब हम, हम मतलब साउथ अफ्रीकन लोग, हु वर जो कि थे, आउटलॉज मतलब बाहर निकाले हुए, not so long बहुत लंबे समय पहले नहीं, क्योंकि जब साउथ अफ्रीका में रिपब्लिक गवर्नमेंट, अ, की जो स्थापना हुई थी, डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट की स्थापना हुई थी, उससे पहले क्या था, ये सारे लोग जो हैं, ये सारे लोग जो हैं मतलब साउथ अफ्रीका के जितने भी लोग थे, इनका अंतर्राष्ट्रीय मंच पर कोई मान सम्मान नहीं था। इनके साथ में सारी कंट्रीज़ ने अपने रिलेशन को ब्रेकअप किया हुआ था, तोड़ा हुआ था इनसे रिश्ता, क्योंकि यहाँ पर एपार्थाइड सिस्टम लागू था। पर अब नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि अब अंतर्राष्ट्रीय लीडर्स वहाँ इकट्ठे हुए हैं, उन्होंने ये साबित कर दिया कि हम जो है अब साउथ अफ्रीका की जो नई चुनी हुई गवर्नमेंट है उसके साथ खड़े हैं, तभी वो वहाँ पर मेहमान बनकर आए हैं। Not so अगो ये इसमें लिखा हुआ है, have today been given the rare privilege to be host to the nations of the world on our own soil. क्योंकि आज वो बाहर देश से आए हैं हमारी मिट्टी पर, हमारी ज़मीन पर, तो हमें होस्ट करने के लिए आए हैं, तो इसके लिए हम मतलब उनके आभारी भी हैं। और आज उन्होंने इस चीज़ को साबित कर दिया है कि वो अब साउथ अफ्रीका के साथ में चलेंगे, क्योंकि अब यहाँ पर गवर्नमेंट जो है वो वेल इलेक्टेड है, क्योंकि यहाँ पर अब फ्रीली इलेक्शन हुए हैं और एक चुनी हुई सरकार है। अब यहाँ पर किसी के साथ में कोई रंग भेद नहीं किया जाएगा। A few moments later, we all lifted our eyes in awe as a, a spectacular array of a South African jets. उसके बाद कुछ समय बाद हमने अपनी आंखों को ऊपर किया, देखा आसमान में जो है वो क्या था, स्पेक्टिकुलर। स्पेक्टिकुलर मतलब beautiful, array of South African jets मतलब कलरफुल और इम्प्रेसिव वे में एक पूरा जत्था जो है जेट का, अफ्रीकन जेट का और हेलीकॉप्टर्स का और ट्रूप्स का। ट्रूप्स का मतलब होता है सेना को आगे ले जाने वाले जो कैरियर्स हैं, जो एरोप्लेन्स हैं, वो सब आसमान में दहाड़ रहे थे, मतलब आवाज़ उनकी गर्जना जो आसमान में आ रही थी। हेलीकॉप्टर्स और ये सब परफेक्ट फॉर्मेशन बना हुआ था।
आप सबको पता है परफेक्ट फॉर्मेशन मतलब बिल्कुल एक जैसे आसमान में चलते थे, ना कोई आगे चलता था ना पीछे, सब एक ही डायरेक्शन में, एक ही तरीके से और एक ही साथ साथ क्रमबद्ध तरीके से उनका जो भी फॉर्मेशन होता था उसे पूरा करते थे। ओवर द बिल्डिंग्स, और उसी आसमान में उस बिल्डिंग के आसपास घूम रहे थे और अपना प्रदर्शन कर रहे थे। It was not only a display of a pin point precision, ये सिर्फ पिन पॉइंट प्रिसिशन नहीं है मिलिट्री फोर्स का, but a demonstration of military's loyalty to democracy. ऐसा नहीं है कि सिर्फ ये सिर्फ एक प्रदर्शन ही है कि मिलिट्री जो है वो बहुत अच्छा पिन पॉइंट पर अपना प्रदर्शन कर पाती है, बिना एरर के जो है वो प्लेन उड़ा पाती है। सिर्फ ये उसके लिए नहीं है, but a demo demonstration of a military's loyalty. किसका? उस मिलिट्री का जो लॉयल्टी है, मतलब जो वफादारी है डेमोक्रेसी को लेकर, उसका डेमोन्स्ट्रेशन था ये। मिलिट्री भी, मतलब बहुत सारी कंट्रीज़ में क्या होता है कि मिलिट्री जो है डेमोक्रेसी को कभी लागू नहीं होने देती है। वो मिलिट्रिज्म जो है वो बहुत सारी कंट्रीज़ में आज भी लागू है, जहाँ पर सेना ही सब कुछ शासन को चलाती है, सेना ही तय करती है कि क्या होना चाहिए। पर यहाँ पर लीडरशिप का बोलबाला अब यहाँ शुरू है। इसका मतलब जो है अब आर्मी भी जो है वो लीडरशिप के साथ में और गवर्नमेंट के साथ में मिलकर काम करना चाहती है। टू अ न्यू गवर्नमेंट, जो नई सरकार है, तो आप सबको पता है नई सरकार कौन सी थी, नेल्सन मंडेला की सरकार थी। That had been freely and fairly elected, जिसको फ्रीली इलेक्टेड किया है, मतलब बिना दबाव के, और फेयरली मतलब साफ सुथरे तरीके से, उसमें कोई किसी भी प्रकार की कोई धांधली नहीं हुई है, चुनाव में किसी भी प्रकार की कोई गलती नहीं हुई है, फ्रीली एंड फेयरली इलेक्टेड है। ओनली ए मोमेंट्स बिफोर, जो कुछ ही क्षणों पहले, कुछ ही दिनों पहले और कुछ ही सेकंड्स पहले शपथ उन्होंने ली, तो कुछ ही समय हुआ है इसको, तो उसके लिए कहा गया है the highest general of the South Africa defence force, जो हाईएस्ट जनरल्स हैं साउथ अफ्रीका की डिफेंस के, रक्षा के, और पुलिस जो है, their chest bedecked with the ribbons, जो उनके चेस्ट हैं वो सजे हुए हैं किससे, मेडल से, और उसके साथ रिबिन्स भी उनके लगे हुए हैं। For from days gone by, कब से ही, सैल्यूटेड मी, अब मुझे उन्होंने क्या किया है, सैल्यूट किया है, एंड प्लेस्ड देयर लॉयल्टी, और शपथ ली है अपने वफादारी की देश के प्रति। I was not unmindful of the fact not so many years. Unmindful का मतलब होता है un not unmindful of means conscious नहीं होना, मतलब अभी भी वो अपने दिमाग से उन सारी चीज़ों को निकाल चुके हैं, उन्हें वैसे याद तो है पर फिर भी वो उसे याद नहीं रखना चाहते। सो मेनी इयर्स बिफोर, कुछ सालों पहले, they would not have saluted, उन्होंने मुझे कोई सैल्यूट नहीं किया, बट अरेस्टेड मी, इसकी बजाय मुझे अरेस्ट भी किया। Finally, finally a chevron of Impala jets left, left a smoke trail of the black. जो इम्पाला ये नेम ऑफ द जेट है, जिस प्रकार से मिराज मिग 21 और जिस प्रकार से आप देखते हैं राफेल, उसी प्रकार से ये भी एक जेट का नाम है। तो इसने क्या किया, ट्रेल बनाई पीछे, जो उसका स्मोक है उसकी ट्रेल बनी, तो उसका कलर ब्लैक था, दूसरे red, green, blue and gold of the new South African flag. मतलब स्वाभाविक सी बात है, जब पीछे स्मोक निकलता है उसका कलर तो सबका एक जैसा होता है, पर रीज़न उसका ये रहता है कि पीछे उसके साथ साथ वो क्या कुछ ऐसे, उम, उम, कलर भी, डिस्ट्रीब्यूट करते जाते हैं पीछे, ताकि वो एक फ्लैग का आकार ले ले। जैसा कि सारे जेट्स को आपने भी देखा होगा, वो अक्सर क्या करते हैं, जब आसमान में उड़ते हैं तो तिरंगा बना देते हैं, मतलब उसमें तीन रंग इस्तेमाल किए जाते हैं। तो जो साउथ अफ्रीका का जो फ्लैग है उसी तरह से उस फ्लैग को भी कंटिन्यू रखा और ब्लू, गोल्ड और ये साउथ अफ्रीका के फ्लैग को इन्होंने बना दिया। तो ये आसमान में एक अनोखा नज़ारा था, ठीक है, ताकि और ज़्यादा अच्छा इम्प्रेसिव वे में ये दिख पाए कि क्या आसमान में चल रहा था उस वक्त। The day was symbolised for me the playing of our national anthems. अब मुझे सिंबलाइज किया गया दिन को, तो टू नेशनल एंथम्स वहाँ पर बजे, दो नेशनल एंथम्स उन्होंने गाए। ये काफ़ी गर्व की बात है क्योंकि पहले एक ही नेशनल एंथम होता था। The vision of whites singing Nkosi Sikelel Afrika और ब्लैक्स ने उन्होंने गाया दाई स्टेम। ये दो नेशनल एंथम्स है। इनके प्रोनाउंसिएशन जो है थोड़े अफ्रीकन लैंग्वेज में है तो थोड़े आपको अटपटे लगेंगे, हो सकता है आप मिसप्रोनाउंसिएट भी कर पाएँ इसको, हो जाता है, पर आप दिक्कत इसमें कोई भी विदेशी लैंग्वेज में मिसप्रोनाउंसिएशन हो जाता है तो वो कोई इतनी बिगेस्ट मिस्टेक नहीं है।
The old anthem of Republic, जो ओल्ड एंथम था रिपब्लिक का वो भी गाया गया। Although that day neither groups knew the lyrics of anthem they once despised, they would soon knew know the words by heart. और जिनको अफ्रीकन ब्लैक्स के जो देखिए ना आपको डाई स्टेम, ये हो सकता है ये एंथम इन सारे लोगों को नहीं पता हो, पर बहुत ही जल्दी जो है ये सारे लोग जो हैं दिल से इसे याद कर लेंगे दोनों नेशनल एंथम को। जिस प्रकार हमारे नेशनल सॉन्ग भी है और नेशनल एंथम भी है तो हमें दोनों आते हैं, उसी प्रकार यहाँ पर भी दो national anthems, not a national song, national anthem जो है सबको याद हो जाएंगे। ये अफ्रीका के लिए गर्व की बात होगी। तो डियर स्टूडेंट, ये था आज का हमारा लेक्चर। ये कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, आपकी कोई परेशानी हो तब भी। तो thank you so much for joining me, have a great day.